नमस्कार विद्यार्थियों, Digi lessons from the house of Navankur में आप सभी का स्वागत है। आज हम Class-8 विषय गणित पार्ट पंद्रह आलेखों से परिचय प्रश्नावली पंद्रह दशमलव तीन के सवालों को समझेंगे। तो पहला प्रश्न है, उपर्युक्त पैमाने का प्रयोग करते हुए निम्न तालिकाओं में दी गई राशियों के लिए आलेख बनाइए। तो ये वाला सवाल है, सेबों का मूल्य, सेबों का मूल्य दिया गया है और सेबों की संख्या दी गई है। तो सेबों की संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच और मूल्य किसमें, रुपए में, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। इसी प्रकार से सवाल नंबर बी में कार द्वारा तय की गई दूरी, कार द्वारा तय की गई दूरी दी गई है। समय किसमें, घंटों में, और दूरी किसमें, किलोमीटर में। छः बजे प्रातः चालीस किलोमीटर दूरी, सात बजे प्रातः अस्सी किलोमीटर दूरी, आठ बजे प्रातः एक सौ बीस किलोमीटर की दूरी और नौ बजे प्रातः एक सौ साठ किलोमीटर की दूरी। तो बी के सवालों के उत्तर भी देना है। साढ़े सात बजे प्रातः व आठ बजे प्रातः के अंतराल में कार द्वारा कितनी दूरी तय की गई। और बी का ये दूसरा सवाल है, कार के सौ किलोमीटर दूरी तय कर लेने पर समय क्या था। तो आगे की ओर बढ़ते हैं और पहले का सी, जमा धनराशि पर वार्षिक ब्याज। जमा धनराशि किसमें, रुपए में, और साधारण ब्याज भी किसमें, रुपए में। तो एक हज़ार रुपये पर कितने का ब्याज मिलता है, अस्सी रुपये का। दो हज़ार रुपये पर एक सौ साठ का, तीन हज़ार रुपये पर दो सौ चालीस रुपये का और चार हज़ार रुपये जमा करने पर तीन सौ बीस रुपये का ब्याज मिलता है। पाँच हज़ार रुपये जमा करने पर चार सौ रुपये का ब्याज मिलता है। साथ ही साथ इन प्रश्नों के उत्तर भी देना है। क्या आलेख मूल बिंदु से गुजरता है? आलेख से रुपये दो हज़ार पाँच सौ का वार्षिक ब्याज ज्ञात कीजिए। रुपये दो सौ अस्सी ब्याज प्राप्त करने के लिए कितना जन धन जमा करना होगा। तो चलिए इन प्रश्नों को हल करते हैं। तो पहले का ए, ए का हम आलेख बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, पैमाने की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने एक्स अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर में एक सेब लिया और वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर में पाँच रुपये लिए। तो हमने दो अक्षों का निर्माण किया, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। तो दोनों अक्ष जिस बिंदु पर एक दूसरे को काटती हैं या प्रतिच्छेद करती हैं, उसको हमने मूल बिंदु नाम दिया, जिसके निर्देशांक क्या है, ज़ीरो ज़ीरो है। तो ए के जो निर्देशांक दिए गए थे, सेवों की संख्या और उनका मूल्य किसमें, रुपए में, तो इन निर्देशांकों की सहायता से हमने ग्राफ तैयार किया या आलेख तैयार किया। तो एक्स अक्ष पर क्या लिया, सेवों की संख्या, वाई अक्ष पर सेवों का मूल्य किसमें, रुपए में। तो सेवों की संख्या और उनके मूल्य के जो निर्देशांक दिए गए थे, उन निर्देशांक की निर्देशांकों की सहायता से हमने एक ग्राफ तैयार किया। तो चलिए अब क्या करते हैं, सर्वप्रथम ग्राफ पेपर पर एक्स अक्ष और वाई अक्ष निर्धारित करते हैं। तो ग्राफ पर हम क्या करते हैं, एक्स अक्ष और वाई अक्ष का निर्धारण करते हैं। किसके अनुसार, पैमाने के अनुसार। पैमाना लिया एक सेंटीमीटर बराबर में एक सेब तथा वाई अक्ष पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर में पाँच रुपये लेकर एक्स अक्ष पर सेबों की संख्या, वाई अक्ष पर सेबों की संख्या, सेबों का मूल्य अंकित किया है। अब दिए हुए बिंदु क्रमशः एक कॉमा पाँच, दो कॉमा दस, तीन कॉमा पंद्रह, चार कॉमा बीस और पाँच कॉमा पच्चीस अंकित किए। अंकित किए गए इन बिंदुओं को पैमाने की सहायता से मिलाया। इस प्रकार प्राप्त आलेख एक सरल रेखा होगा। तो दिए गए जो निर्देशांक थे उन निर्देशांकों की सहायता से हमने ग्राफ बनाया और इन सभी बिंदुओं को हमने मिला दिया। तो हमें हमें क्या मिलता है, एक सरल रेखा मिलती है, एक सरल रेखा प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से पहला जो सवाल था उसमें क्या प्राप्त किया, एक सरल रेखा प्राप्त की है। चलिए अब दूसरे सवाल की ओर चलते हैं, सवाल नंबर बी। तो इसमें भी हमने एक ग्राफ तैयार किया, किसकी सहायता से, एक्स अक्ष और वाई अक्ष की सहायता से। तो सबसे पहले क्या किया, पैमाना लिया। एक्स अक्ष पर दो सेंटीमीटर बराबर में एक घंटा, वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर में बीस किलोमीटर। तो दो अक्ष एक्स और वाई अक्ष जिस बिंदु पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं उसे हमने मूल बिंदु माना, जिसके निर्देशांक ज़ीरो ज़ीरो हैं। मतलब कि एक्स का मान भी ज़ीरो और वाई का मान भी ज़ीरो होता है। कहाँ पर, मूल बिंदु पर।
एक्स अक्ष पर किसको लिया? समय को लिया है, किसमें? घंटों में। और वाई अक्ष पर दूरी को लिया है, किसमें? किलोमीटर में। तो आपको जो निर्देशांक दिए गए थे उन निर्देशांकों की सहायता से हमने ग्राफ तैयार कर लिया, ग्राफ बना लिया। अब इसी ग्राफ से दिए गए प्रश्नों के उत्तर। तो सात बजकर तीस मिनट बजे प्रातः या साढ़े सात बजे प्रातः व आठ बजे प्रातः के अंतराल में तय की गई दूरी कितनी है? बीस, एक सौ बीस किलोमीटर माइनस सौ किलोमीटर बराबर में कितनी? बीस किलोमीटर। तो साढ़े सात बजे कहाँ, कब? प्रातः, और प्रातः के आठ बजे, इन दोनों समय के बीच जो दूरी रहेगी, इन दोनों अंतरालों के बीच जो दूरी रहेगी वो कितनी रहेगी? बीस किलोमीटर। एक सौ बीस किलोमीटर में से सौ किलोमीटर को घटा देंगे तो कितनी आएगी? बीस किलोमीटर। इसी प्रकार से दूसरा सवाल, कार द्वारा सौ किलोमीटर दूरी तय कर लेने पर समय कितना है? साढ़े सात बजे प्रातः था। तो साढ़े सात बजे कार द्वारा तय की गई दूरी कितनी थी? सौ किलोमीटर। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सी। तो सी में भी हम ग्राफ का निर्माण करेंगे, आलेख बनाएँगे, पैमाना लेंगे। एक्स अक्ष पर कितना? एक सेंटीमीटर बराबर में पाँच सौ रुपये, वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर में चालीस रुपये। तो इसी पैमाने की सहायता से हमने अक्षों का निर्माण किया, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। तो एक्स अक्ष पर क्या लिया है? जमा धनराशि ली है, किसमें? रुपए में। और वाई अक्ष पर साधारण ब्याज लिया है, किसमें? रुपए में। तो इसमें भी एक्स अक्ष और वाई अक्ष एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे तो उस बिंदु को हमने मूल बिंदु नाम दिया ओ, और इसके निर्देशांक क्या होंगे? जीरो जीरो होंगे। चलिए अब ग्राफ से पहले प्रश्न का आंसर, हाँ आलेख मूल बिंदु से गुजरता है। इसमें पूछा गया था प्रश्न नंबर सी का पहला कि क्या आलेख मूल बिंदु से गुजरता है? हाँ गुजरता है। आलेख, अब दूसरे प्रश्न का आंसर, आलेख से रुपये दो हज़ार पाँच सौ का ब्याज कितना था? दो सौ रुपये। और तीसरे प्रश्न का आंसर, रुपये दो सौ अस्सी ब्याज प्राप्त करने के लिए रुपये तीन हज़ार पाँच सौ जमा करना होगा। तो ये सब हमने किसके माध्यम से बताया? इस ग्राफ का निर्माण करने के पश्चात जो बिंदु दिखाई दे रहे थे कहाँ पर? एक्स अक्ष और वाई अक्ष पर।
तो इसकी सहायता से हमने इन प्रश्नों के उत्तर दिए। तो दिया गया आलेख मूल बिंदु से होकर गुजरता है। आलेख से ढाई हज़ार रुपये का ब्याज कितना मिलता है? दो सौ रुपये। और दो सौ अस्सी रुपये ब्याज प्राप्त करने के लिए कितने रुपये जमा करने पड़ते हैं? पैंतीस सौ रुपये जमा करने पड़ते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपने दिए गए निर्देशांकों की सहायता से ग्राफ बनाना सीखा और ग्राफ की सहायता से प्रश्नों को हल करना सीखा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगली क्लास में एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जब तक के लिए नमस्कार।